दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। यूपी ट्रिपल एस सी lekhpal भर्ती में उनतीस तारीख को तो मेन केस की जो सुनवाई है स्टे हटने वाली उसकी है, लेकिन उसी के साथ में जितनी भी SLP आ रही हैं वो उनको क्लब कर दिया जाएगा और उसी दिन हो सकता है सुनवाई हो। देखो सोलर और एन एच टू की तो पहले से ही है, लेकिन स्टेट बाउंड्री वाले का अभी भी क्लियर नहीं है कि कब सुनवाई होगी इसकी। और दूसरा, जैसे सोलर की पहले ही सबसे पहले जो SLP पड़ी थी वो किसकी पड़ी थी, सोलर की। उसके बाद एन एच टू वाला भी आ गया। और मैंने ये कहा था कि सारे जितने भी जो प्रश्न हैं उन पे तुम्हारी SLP आ सकती हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो मैंने कल जो बताया था आपको वो उसका स्टेट बाउंड्री वाला भी था, स्टेट बाउंड्री वाली भी SLP आ गई। अब देखो स्टेट बाउंड्री वाले की SLP में अब थोड़ा सा आपको दिख रहा होगा, मैंने कल भी दिखाया था, ये अठारह एक सौ बाईस दो हज़ार चौबीस वाला है और ये गौतम कुमार करके है वर्सेस स्टेट ऑफ यूपी। अब देखो यहाँ पर एक चीज़ बड़ी चीज़ दिख रही होगी, SLP नंबर नहीं मिला है अभी, कुछ भी नहीं हुआ है, हुआ ही नहीं उसमें कुछ भी। Cases under defective list valid for nineteen days, ये डिफेक्टिव लिस्ट, और ये डिफेक्टिव लिस्ट से निकल भी जाता है। पहले वो श्रीधर यादव वाला भी डिफेक्टिव लिस्ट में था, सोलर वाला, वो निकल गया था, लेकिन इसी प्रकार से ये भी निकल जाएगा, क्योंकि ये लोग पता नहीं किस प्रकार से कर लेते हैं, जो भी कर लेंगे। लेकिन ये बात समझ लो कि डरने डराने की कोई ज़रूरत नहीं रह जाती है कि आप SLP से डरते रहो कि SLP आ रही है, कुछ हो जाएगा SLP के चक्कर में, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन ये जो SLP है उन्नीस तारीख को फिल्म वो ही है, फील्ड हुई है, तो उन्नीस तारीख के बाद अब सबसे सबसे बड़ी बात है कि उनतीस तारीख को लगेगी, चांस कम है, लेकिन देखते हैं फिर भी क्या होता है आगे इसका। और cases under defective list valid for nineteen days, defective list से नहीं निकलेगा तो ये अपने आप स्वतः ही खारिज हो जाते हैं, इस प्रकार का मतलब होता है इसके, लेकिन इसे कुछ नहीं मतलब है इसका। और देखो अब सोलर वाली मैंने बता दी SLP आ गई है पहले सी, सबसे पहले SLP सोलर वाली थी, उसके बाद एन एच टू, अब स्टेट बाउंड्री वाली SLP आ गई, तीन SLP आ चुकी हैं। टोटल प्रश्न थे पाँच। लोग परेशान इसी चक्कर में हो जाते हैं। देखो SLP से उनको कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत इस बात से है कि इस चीज़ की सुनवाई नहीं होती है, फिर ऊपर से ये दुनिया भर के नए नए नाटकबाजी, ठीक है। अब देखो इसमें आपको आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि अभी जो मतलब आज है मंगलवार, और मंगलवार से शनिवार तक आपकी पूरा और कन्या वाली भी SLP आ सकती है, तो सरप्राइज होने की बात नहीं है, डरने की बात नहीं है कि आपकी ये दो SLP जो मतलब प्रश्न बचे हुए हैं पूरा के और कन्या का, इस पे भी SLP आने की उम्मीद है। और मैं तो पहले ही से कह रहा हूँ कि SLP जितनी भी आ रही हैं सब आ जाएँ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये बात मान लो आप कि उनतीस तारीख को आपको स्टे हट रहा है, ठीक है। और सब सब लोग कोशिश कर रहे हैं उनतीस तारीख को स्टे हटे, भाई सीधी बात है, आप भी कोशिश कर रहे हो, आप घर में बैठे हो इसका मतलब ये नहीं कोशिश नहीं कर रहे हो। आपने पैसा दिया, आपने सारी चीज़ करी, लेकिन नेगेटिव माहौल आप मत बनाइएगा कि नहीं हटेगी, ये नहीं होगा, कि मैं बार उस दिन भी कहा था वीडियो बना के, मैं फिर कह रहा हूँ, कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं ये तो सत्ताईस में जाएगा, ये अट्ठाईस में चला जाएगा, ये अगस्त सितंबर में जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। बस इतना ध्यान रखो। देखो मैं फिर कहूँगा, और मैंने उस दिन भी कहा था, हर बार मैं कहता हूँ, संभावनाएँ लाखों करोड़ों हैं, इस चीज़ से नहीं आप पार पा सकते कि आगे क्या होगा भविष्य में। आप ये मान के चलो उनतीस तारीख की हियरिंग है तो उनतीस तारीख को ही आपका मामला समाप्त होगा। अब भविष्य के गर्त में क्या छुपा हुआ है कोई नहीं जानता, ना मैं जानता हूँ, जज साहब भी नहीं जानते होंगे इस चीज़ के लिए तो क्या होना क्या नहीं होना, क्योंकि उनको नहीं मालूम कि ऐसे तुम्हारे यहाँ से वकील आएंगे कि नहीं आएंगे, ठीक है। तो किसी के बारे में कुछ नहीं कह सकते, लेकिन इतना विश्वास रख सकते हैं हम कि उनतीस तारीख को हमारा केस समाप्त हो रहा है और आगे चल के क्या होगा क्या नहीं होगा उससे हमें कोई मतलब लेना देना नहीं है। सिर्फ ये पूरा का पूरा केस जो डिपेंड है वो एस जी आई सर के ऊपर डिपेंड है। S G I solicitor general of India अगर आते हैं तो इस केस को कोई भी हिला नहीं पाएगा, तुरंत ही चार पाँच मिनट के अंदर की सुनवाई खत्म हो जाएगी। और एक और चीज़ बता दूं कि जो मैटर चल रहा था केजरीवाल जी का, तो केजरीवाल जी का ये मैटर में अभी तक कोई भी प्रोग्रेस नहीं है कि ये उनतीस तारीख को लग रहा है कि नहीं लग रहा है, ठीक है। आप शायद पूरी कॉज लिस्ट जितनी भी है उनतीस तारीख की सबका देख लो, किसी कॉज लिस्ट में नहीं है। तो अभी भी बिल्कुल एकदम सस्पेंस बना हुआ है कि लगेगा नहीं लगेगा, हो सकता है उनतीस को ना लगे तीस को लग जाए, एक को लग जाए, इस प्रकार से हो सकता है, लेकिन उनतीस को तो नहीं है, ठीक है। और होगा भी तो आपकी बेंच में नहीं है वो, ठीक है। हमारी बेंच है ग्यारह नंबर की और उनकी बेंच है दो नंबर की, तो उनकी बेंच में बहुत फ़र्क है, डिफरेंस है, ठीक है। तो इस चीज़ को भी समझो आप। तो हमारी जो बेंच है ग्यारह नंबर की है, इसमें यही हमारे जो केस हैं वो सुने जाएंगे, हमारा जो एम ए वाला केस सुना जाएगा और जो स्टे वाला है। और ये तुम्हारी अगर इसमें जो क्लब हो गई हैं, जो SLP क्लब हुई हैं, सोलर एन एच टू और स्टेट बाउंड्री क्लब नहीं हुई है, तो आगे देखते हैं क्या होता है। लेकिन फ़िलहाल जितने भी प्रश्नों पर हाई कोर्ट में, जो हाई कोर्ट है इलाहाबाद वाला, उसमें थे या लखनऊ वाली बेंच में थे, सारे प्रश्नों पर SLP आ रही है। सोलर पे भी, एन एच टू पे भी, स्टेट बाउंड्री पे भी, और अभी जो दो प्रश्न रह गए उन पे भी SLP आने की संभावना है। तो इसलिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। पूरा और कन्या पे भी SLP आने की उम्मीद है, क्योंकि आ सकती हैं। मैं सिर्फ इसलिए आपको आगाह कर रहा हूँ कि आप एकदम मजबूत हो जाइए ना, SLP SLP से डरने की ज़रूरत नहीं है, SLP का कुछ नहीं होगा। ये बात मान लो कि SLP को एक्सेप्ट ही नहीं किया जाएगा, वो छोड़ ही दो हियरिंग वियरिंग की, तो वो तो बात की बात है, हमें कोई मतलब नहीं है, हमें ज्वाइनिंग दो, SLP वाले SLP वाले जाने, हमें कोई लेना देना नहीं है। तो उनतीस तारीख को प्रिपेयर रहिए दोस्तों, बिल्कुल डरिए मत, आप अपना डर बाहर निकालिए। उनतीस तारीख को ये मान के चलिए आपका फाइनल होगा, और एक परसेंट या पॉइंट वन परसेंट कुछ नहीं कह सकते कि क्या हो जाए, कोई डेट अगले मिल जाए, क्या हो जाए, वो तो अलग की बात है। लेकिन हमारा हमारा ध्येय सिर्फ ये है कि उनतीस तारीख को हमारा ये केस केस जितने भी कोर्ट केस हैं वो ख़त्म हो जाए। अपने जो SLP वगैरह हैं उनका लेना देना नहीं है हमारे से, और जज साहब इस मूड में नहीं है कि SLP को एंटरटेन करें, ठीक है दोस्तों। तो ये छोटी सी अपडेट थी, क्योंकि पूरा और कन्या से डरने की ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।